साहब, हम आपकी हालत समझ सकते हैं अनुर्ट भाईया के जाने का दुख सबको है मुझे आज भी ओधिन याद है जब वो मेरे गाउ जाया करते थे मेरी अम्मी के हातों की रोटी खाया करते मेरी अम्मी को उन्होंने अपनी अम्मी की तरह माना मेरी बेहन को उन्होंने अपनी बेहन माना उसकी पढ़ाई पर उन्होंने करचा किये बाके छोड़े चोगे इसकूली बच्चों के इसार खेला करते थे अधानी ऐसा कौन सा करम किया जो खुदा ने हमारे साथ ऐसा किये खुदा ने वो कती मेरे को क्यों नहीं दी वाले साहब के साहथ ऐसा किया साहब मैंने दिन रात सिर्फ अनुरुत भाई का चेहरा देता साहब और कुछ ने मैंने अपनी अम्मी को इस बारे में कुछ नहीं बताया अगर अम्मी को इस बारे में पता चलिया ना तो वो तो जानी दे देगी अपने बेटे की तरह मानती थी उनको और मैं हमेशा अपने बड़े भाई की थी